अपडेट एक महत्वपूर्ण दिन। Atal Bihari Vajpayee पुण्यतिथि 16 अगस्त। इस वर्ष भारत के पूर्व प्रधानमंत्री और भारत रत्न से सम्मानित Atal Bihari Vajpayee की छहवीं पुण्यतिथि है। उन्होंने उन्नीस सौ छियानवे में तेरह दिनों की अवधि के लिए भारत के दसवें प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया। पीएम के रूप में उनका दूसरा कार्यकाल उन्नीस सौ अट्ठानवे से 1999 तक तेरह महीने के लिए था। उन्होंने 1999 से 2004 तक पीएम के रूप में पूर्ण कार्यकाल के लिए पद संभाला। वाजपेयी का 2018 में तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया था। वाजपेयी एक अनुभवी सांसद थे जो नौ बार लोकसभा और दो बार राज्यसभा के लिए चुने गए थे। उन्होंने स्वतंत्रता के बाद भारत की घरेलू और विदेश नीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अपडेट दो नियुक्ति। PR Sreejesh को जूनियर पुरुष हॉकी टीम का नया मुख्य कोच नियुक्त किया गया। Hockey India ने पेरिस ओलंपिक के बाद खेल से संन्यास की घोषणा करने वाले goalkeeper PR Sreejesh के सम्मान में राष्ट्रीय सीनियर पुरुष टीम से नंबर 16 जर्सी की सेवानिवृत्ति की घोषणा की। यह निर्णय 18 साल के करियर का जश्न मनाता है, जिसमें बैक टू बैक ओलंपिक कांस्य पदक हासिल करना शामिल था। राहुल द्रविड़ से प्रेरित होकर कोचिंग की राह पर चलते हुए श्रीजेश जूनियर पुरुष हॉकी टीम के कोच बनने के लिए तैयार हैं। प्रशंसकों और सहकर्मियों द्वारा समान रूप से प्रिय खेल के प्रति श्रीजेश का समर्पण और भविष्य के लिए उनका दृष्टिकोण भारत की हॉकी महत्वाकांक्षाओं को उज्जवल रखने का वादा करता है। अपडेट तीन नियुक्ति। Rana Ashutosh Kumar Singh ने एसबीआई के एमडी के रूप में भूमिका ग्रहण की। Rana Ashutosh Kumar Singh ने भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई के जोखिम अनुपालन और तनावग्रस्त आस्ती समाधान समूह सार्ग विभागों के प्रभारी प्रबंध निदेशक के रूप में पदभार संभाला है। मुंबई सर्किल के पूर्व मुख्य महाप्रबंधक गजेंद्र सिंह राणा ने सिंह से देश के सबसे बड़े बैंक के लिए उप प्रबंध निदेशक डीएमडी खुदरा और रियल एस्टेट के रूप में पदभार संभाला है। इससे पहले कैबिनेट की नियुक्ति समिति एसीसी ने सी एस शेट्टी को मौजूदा अध्यक्ष दिनेश खारा के 28 अगस्त को सेवानिवृत्त होने के बाद तीन साल के कार्यकाल के लिए एसबीआई के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करने को मंजूरी दी। अपडेट चार। पुरस्कार। भारतीय सेना के कर्नल मनप्रीत सिंह को जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में बलिदान के लिए मरणोपरांत कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया।
पिछले सितंबर में जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में आतंकवादियों के साथ मुठभेड़ में अपनी जान गंवाने वाले भारतीय सेना के कर्नल मनप्रीत सिंह को इस स्वतंत्रता दिवस पर मरणोपरांत कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया है। कर्नल के साथ राइफलमैन रवि कुमार मरणोपरांत, मेजर मल्ला राम गोपाल नायडू, जम्मू कश्मीर पुलिस के उपाधीक्षक हुमायूं मुजमिल भट्ट मरणोपरांत को भी कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया। कर्नल मनप्रीत सिंह 19 राष्ट्रीय राइफल्स आरआर बटालियन का नेतृत्व कर रहे थे जब उनकी मृत्यु हो गई और आरआर के साथ अपना कार्यकाल पूरा करने से केवल चार महीने दूर थे। अपडेट पाँच पुरस्कार। अदन की खाड़ी में समुद्री डकैती विरोधी अभियान के लिए नौसेना अधिकारियों को वीरता पुरस्कार। नौसेना के दो अधिकारी उन 18 शौर्य चक्र विजेताओं में शामिल हैं, जिन्हें 78वें स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर नामित किया गया था। कैप्टन शरद सिंसुनवाल और लेफ्टिनेंट कमांडर कपिल यादव को समुद्री डकैती को विफल करने और अरब सागर और अदन की खाड़ी में ड्रोन हमलों का सामना करने वाले जहाज़ों का जवाब देने में उनकी भूमिकाओं के लिए सम्मानित किया गया। अन्य छह अधिकारियों और कर्मियों को समुद्री डकैती और अन्य अभियानों को विफल करने में भूमिका के लिए वीरता पदक से सम्मानित किया गया। कैप्टन शरद सिंसुनवाल वर्तमान में इंस कोलकाता के कमांडिंग ऑफिसर हैं। जहाज को 16 दिसंबर 2023 को ऑपरेशन अदन की खाड़ी में समुद्री डकैती के लिए तैनात किया गया था। अपडेट छह पुस्तकें। संसदीय चुनाव पर मुख्यमंत्री एम के स्टालिन की पुस्तक का विमोचन 16 अगस्त को डीएमके जिला सचिवों की बैठक में। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री और डीएमके अध्यक्ष एम के स्टालिन की पुस्तक पार्लियामेंट्री इलेक्शन दो शून्य दो चार चालीस चालीस वर्डिक्ट ऑफ द साउथ का आधिकारिक तौर पर पार्टी महासचिव और राज्य मंत्री दुरई मुरुगन द्वारा विमोचन किया जाएगा। डीएमके के कोषाध्यक्ष और सांसद टीआर बालू 16 अगस्त को चेन्नई में पार्टी मुख्यालय में होने वाली डीएमके जिला सचिवों की बैठक में इसे प्राप्त करेंगे। पार्टी की एक विज्ञप्ति में कहा गया है कि आम चुनाव तानाशाही और लोकतंत्र के बीच की लड़ाई थी और डीएमके से मिलकर बने इंडिया गठबंधन ने ऐसी स्थिति पैदा कर दी जहां 400 सीटों पर जीत का दावा करने वाली भाजपा अपने दम पर सरकार भी नहीं बना सकी। अपडेट सात अर्थव्यवस्था। बेल को डीवीसी से मिली 1600 मेगावाट थर्मल पावर परियोजना। सार्वजनिक क्षेत्र की बेल ने कहा कि उसे दामोदर घाटी निगम डीवीसी से 1600 मेगावाट की परियोजना मिली है।
बेल ने एक बयान में कहा कि कोयला आधारित इकाई झारखंड के कोडरमा जिले में ईपीसी इंजीनियरिंग, खरीद और निर्माण के आधार पर स्थापित की जाएगी। दो आठ सौ मेगावाट की Koderma supercritical thermal power project STPP को अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धी बोली आईसीबी के माध्यम से प्रदान किया गया है। बयान में कहा गया है कि डीवीसी के लिए क्षमता के मामले में यह पहली ऐसी परियोजना है और इसे बेल द्वारा पहले स्थापित की गई मौजूदा दो एक्स पाँच सौ मेगावाट इकाइयों के साथ में स्थापित किया जाएगा। अपडेट आठ, विविध। Para shuttler Pramod Bhagat doping रोधी नियमों के उल्लंघन के लिए निलंबित। टोक्यो ओलंपिक के स्वर्ण पदक विजेता पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत पेरिस पैरालंपिक में अपने खिताब का बचाव नहीं कर पाएंगे क्योंकि उन्हें बीडब्ल्यूएफ के डोपिंग रोधी नियम का उल्लंघन करने के लिए 18 महीने का निलंबन झेलना पड़ा, जिससे भारतीय खिलाड़ी का दिल टूट गया है। विश्व बैडमिंटन महासंघ बीडब्ल्यूएफ पुष्टि करता है कि भारत के टोक्यो 2020 पैरालंपिक चैंपियन प्रमोद भगत को 18 महीने के लिए निलंबित कर दिया गया है और वह पेरिस 2024 पैरालंपिक खेलों में नहीं खेल पाएंगे, शासी निकाय ने एक बयान में कहा। भगत ने इस फैसले के खिलाफ सीएसएस अपीली डिवीजन में अपील की थी, लेकिन इसे पिछले महीने खारिज कर दिया गया था। अपडेट नौ राष्ट्रीय। एनपीसीआई ने भीम को एक अलग शाखा में बदल दिया, ललिता नटराज सीईओ नियुक्त। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई ने देश में डिजिटल लेन देन की बढ़ती मांग को पूरा करने और वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने के लिए यूपीआई आधारित भुगतान application Bharat interface for money BHIM को एक अलग सहायक कंपनी के रूप में स्थापित कर दिया है। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की पूर्व वरिष्ठ कार्यकारी ललिता नटराज को NPCI Bhim services limited NBSL नामक नई सहायक कंपनी का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। एनपीसीआई ने एक बयान में कहा कि राहुल हांडा मुख्य कारोबार अधिकारी होंगे। अपडेट 10 विज्ञान और प्रौद्योगिकी। चीन ने किया सबसे बड़े कार्गो ड्रोन का परीक्षण। चीन ने नागरिक उपयोग के लिए डिजाइन किए गए अपने सबसे बड़े मानव रहित कार्गो विमान को उड़ाया, क्योंकि दुनिया का शीर्ष ड्रोन बनाने वाला राष्ट्र स्वायत्त हवाई वाहनों यूएवी की परीक्षण उड़ानों को आगे बढ़ा रहा है, जो अंतः टेकआउट से लेकर लोगों तक सब कुछ पहुंचा सकता है।
सरकारी मीडिया ने developer Sichuan Tengden Sciencetech innovation company के हवाले से बताया कि दो मीट्रिक टन की पेलोड क्षमता वाले इस दोहरे इंजन वाले विमान ने पहली उड़ान भरी और यह दक्षिण पश्चिमी सिचुआन प्रांत में लगभग 20 मिनट की यात्रा पर निकला। चीन के नागरिक ड्रोन निर्माता बड़े पेलोड का परीक्षण कर रहे हैं क्योंकि सरकार कम ऊंचाई वाली अर्थव्यवस्था बनाने पर जोर दे रही है। विमानन नियामक 2023 से चार गुना विस्तार के लिए 2030 तक 2 ट्रिलियन युआन डॉलर दो सौ उनासी बिलियन उद्योग देख रहा है।